नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका श्वेता क्लासेस में। बच्चों, UP POLICE RE EXAM को लेकर के आप लोगों को एक इन्फॉर्मेशन देनी थी। आपकी जो सेंटर हैं वो बहुत दूर दूर पड़े होंगे, ठीक है। मुझे आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि किसका सेंटर कहाँ पड़ा है। मेरे जान पहचान में जो लोग हैं उनका जो सेंटर है वो लखनऊ गया है। सेंटर दूर होने के कारण योगी संग, योगी सरकार ने आपकी बस की जो सेवा है वो बिल्कुल मुफ्त कर दी है। इस पर मैंने पहले भी एक वीडियो बनाया था, लेकिन इतना याद रखना है आपको कि बस की सेवा आपके लिए फ्री तभी होगी जब आप उसे अपने ADMIT CARD की एक कॉपी देंगे। यानी कि आपको अपने ADMIT CARD की कम से कम नहीं तो तीन या चार कॉपियाँ अपने पास करनी है, उसका प्रिंट आउट निकलवा लेना है। ओरिजिनल ADMIT CARD जो आपका है वो आप अपने एग्ज़ाम सेंटर पर देंगे और बस पे जब आप अपने सेंटर तक जाएँगे एक कॉपी तब, और अपने सेंटर से जब आएँगे दूसरी कॉपी तब, ठीक है। तो दो कॉपी जो है आपके ADMIT CARD की वो आपका बस कंडक्टर रखेगा जो आपको आपके सेंटर तक लेके जाएगा। इन केस यदि आपको ऐसा लगता है कि बीच रास्ते आपको आपकी बस बदलनी पड़ सकती है या कुछ भी, तो उसके लिए आप एक्स्ट्रा कॉपी ज़रूर रखें, ठीक है। अपने ADMIT CARD को संभाल के तब तक रखें जब तक कि आपका रिज़ल्ट और रिज़ल्ट के बाद जो भी आपका कॉल लेटर, ज्वाइनिंग लेटर होता है वो आ ना जाए, ठीक है। ये चीज़ आपको बहुत ही ध्यान में रखनी है। इसके साथ जब आप एग्ज़ाम हॉल में जाएँगे तो आप कोई भी ऐसी चीज़ वस्तु नहीं लेकर के जाएँगे जिससे आपको आपकी परीक्षा में बैठने ना दिया जाए। जैसे कि आप कोई भी इलेक्ट्रिक की जो आपकी स्मार्ट वॉच वगैरह होती है आप वो नहीं लेकर जाएँगे। आप नॉर्मल कान में जो लड़कियाँ बड़े-बड़े इयरिंग्स वगैरह पहन लेती हैं, आपको ऐसे नहीं जाना है। आप पेपर देने जा रही हैं, किसी पार्टी या फैशन शो में नहीं जा रही हैं, आपको इस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए, ठीक है। बॉयज़ लोग जो भी अपने कपड़े वपड़े हैं, शर्ट वगैरह फुल स्लीव्स की ना पहने, हाफ स्लीव्स की ही पहने, वो ज़्यादा ठीक रहेगा। और शूज़ वगैरह ना पहने, आप स्लीपर पहन करके जाएँ, ठीक है। ये छोटी-छोटी चीज़ें अगर यदि आप लोग ध्यान में रखेंगे तो आपको ये है कि आपके जो एग्ज़ाम गेट है वहाँ से लेके आपके रूम तक पहुँचने में आपको ज़्यादा मुसीबतों का सामना नहीं करना पड़ेगा। और बहुत सारी चीज़ें ले जाने की कोशिश ना करें, ठीक है। पैसे वैसे बहुत लिमिटेड ले जाएँ, गोल्ड वोल्ड ज़्यादा ना लेकर के जाएँ कि यदि आपने जमा कर दिया फिर आपको अब लेने में चार घंटे आप लाइन में लगे, तो ये सब चीज़ें ना करें। आराम से एकदम सिंपल साधारण रूप से अपनी परीक्षा देने जाएँ, एकदम ध्यान केंद्रित करके अपनी परीक्षा दें और अच्छे से अच्छा स्कोर करें। और साथ ही साथ मुझे बताएँ भी कि आपने कितना अच्छा स्कोर किया है, ठीक है। तो ADMIT CARD की कॉपियाँ आपको ध्यान में रखनी है अगर आप बस की फ्री सेवा चाहते हैं तो। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में जो कि आपकी हिंदी की होगी।